Hello friends, Shruti kitchen village channel में आप लोगों का स्वागत है। आज हम अपनी किचन में बनाने जा रहे हैं छोले और पनीर की सब्ज़ी। तो देखिए डिलीशियस सब्ज़ी है, इसको कैसे बनाया जाता है इसको इस वीडियो में बताएँगे। तो हमने एक पाव पनीर लिया है और एक पाव छोले चना इसको हमने भिगा कर रखा था और उसको उबाल दिए हैं। तो हम पनीर को चौकोर आकार में काट लेंगे, इस तरह से पतला पतला स्लाइस कर लेंगे। ज़्यादा भी पतला नहीं करना है, मीडियम में हमको करना है। तो हम सभी पनीर को इसी तरह से काट लेंगे। तो हमने सभी पनीर को टुकड़े कर लिया है। अब एक साइड में इसको रख देंगे। तो ये उबला हुआ चना है, हमने रात भर भिगोकर कुकर में इसको उबाला था। बिल्कुल सॉफ्ट है, छूने से पिघल रहा है। अब ये पनीर है कटी हुई, तो दोनों को एक साइड में रखेंगे। अब हम कढ़ाई में तेल गर्म कर लेंगे। तो एक बड़े चम्मच हम तेल गर्म कर रहे हैं। अब तेल को अच्छे से हीट होने देंगे। तेल को अच्छे से करछी की सहायता से पूरे कढ़ाई में फैला लेंगे ताकि हम पनीर को तले तो चिपके नहीं। अब पनीर को हम इसमें डाल देते हैं। तो हम सारे पनीर को इसमें डालकर पकने देंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी डाल रहे हैं, चुटकी भर, और चुटकी भर मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक, ताकि सभी फ्लेवर ये जो हमारे पनीर है इसके अंदर चला जाए और पनीर ज़्यादा टेस्टी लगे। जो दूधियापन आता है पनीर का उसका वो नहीं आएगा इसको डालने से, इसलिए हम सभी मसालों को थोड़ा थोड़ा डाले हैं। अब अच्छे से पकने देंगे इसको हम। अब इधर हम टमाटर को काट लेंगे। तो हमने एक पाव टमाटर लिया है, मीडियम छोटे छोटे साइज़ के, आठ से नौ टमाटर लिए हैं हम। तो इसको बारीक हम काट रहे हैं। तो इस तरह से बारीक काट लेना है टमाटर को। और ध्यान देना है कि पनीर हमारा जले नहीं, पनीर को भी चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर में, करीब आधा आधा मिनट के अंतराल में इसको चलाते रहना है, चिपके नहीं। और हमारा जो फ्लेम है वो हाई है। तैयार कर लेंगे। हमने मिक्सी जार में एक बड़ा इलायची डाल रहे हैं, छोटी सी दालचीनी, ये ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है तो नहीं डाल सकते हो। और लहसुन की एक बड़ी कली और तीन छोटे तीन बड़े साइज़ के प्याज डाले हैं और टमाटर, कटे हुए टमाटर को इसमें डाल देंगे। अब इसको ग्राइंड कर लेंगे हम। इधर पनीर को और चला लेंगे। देखिए इस तरह से हमको सेकना है पनीर को। कुछ देर और पकने देंगे, फिर इसको निकालेंगे हम। तो देखिए अच्छे से पक चुका है पनीर। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से किनारे करके निकाल लेना है इसको। तेल को गिराते हुए इस तरह से को निकाल लेंगे। अब हम इसमें सरसों का तड़का डाल देंगे, तड़कने देंगे। अब पिसा हुआ मसाले को डाल देंगे और अच्छे से इसको भुनेंगे। मसाला भूनते समय हमको करछी से मसाले को चलाते रहना है ताकि नीचे से चिपके नहीं। अगर मसाला चिपक जाएगा, जल जाएगा तो हमारा जो सब्ज़ी का टेस्ट है बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। वैसे हमारी कढ़ाई में हमने तेल लगाया था तो हमारा जो नीचे का इसका तला चिपक नहीं रहा है, फिसलन है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे, आप स्वाद अनुसार डाल सकते हो। अब इसको चलाते रहना। देखिए पानी सूखता जा रहा है, अच्छे से इसको पानी सूखने तक पकाना है। अब एक चम्मच हल्दी डाल रहे हैं हम, एक से डेढ़ चम्मच हम मिर्च पाउडर डाले हैं। अब इसको मिला लेंगे और पकने देंगे। किनारे में जो चिपका हुआ है उसको हम एक तरफा कर लेते हैं और इस तरह से पकने देंगे हम। मीडियम फ्लेम पर ही मसाले को पकाना है तो अच्छे से मसाला पकता है, हाई फ्लेम पे जलने का चांस रहता है। तो इस तरह से अच्छे से हम मसाले को सूखने देंगे। मसाला जितना अच्छा से भुनेगा स्वाद बहुत बढ़िया आएगा। हमारी जो सब्ज़ी अच्छे बनकर तैयार होगी। अब हम इसमें चना को डाल देंगे, जो छोले हैं उसको डाल दिए हैं हम। अब इसको भी डालकर मिक्स करेंगे, पनीर को भी डाल देते हैं। तो दोनों को डालकर हम फिर से इसको मिक्स करेंगे और कुछ देर तक भुनेंगे। जो छो ऐसा करने से जो छोले हैं और पनीर है उसमें मसाले भीगेंगे और स्वाद बहुत अच्छा आएगा। जो हमारा मसाला और पनीर जितनी अच्छे से भुनेगी उतना ही इसमें स्वाद बढ़ेगा। तो बढ़िया से हम इसको चलाते हुए भून लेंगे। तो देखिए हमारा जो मसाला है और सब्ज़ी है भून चुकी है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो पानी हम आधा लीटर डाल रहे हैं, एक जग पानी डाला है हमने। अब इसको मिक्स कर लेंगे। कलछी के सहायता से हम मसाले और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसको अब इसको हम 10 मिनट तक हाई फ्लेम में पकने के लिए ढककर छोड़ देंगे। तो 10 मिनट बाद हमारी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, हमारी जो सब्ज़ी है बनकर तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम हरा धनिया से गार्निशिंग कर देंगे और ये जो सब्ज़ी है वो बनकर तैयार हो गई है। हमारे बनाने के तरीके से आप भी ज़रूर बनाकर देखिएगा और हमारे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। कैसा लगा कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल में नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना और जो बेल आइकन का बटन है उसको ज़रूर टच कीजिएगा। इससे आपको हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। धन्यवाद।